भारत पहले ही कई मुश्किलों से घिरा हुआ है। कोरोना प्रभावितों का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, तो वहीं भारतीय अर्थव्यवस्था भी सुस्त हो रही है, जिससे बेरोजगारी दर में काफी इजाफा हो रहा है। इसी बीच कुवैत सरकार ने भी एक बड़ा फैसला लेकर भारत को और परेशानी में डाल दिया है। जी हां, कुवैत ने भारतीय नागरिकों की एंट्री पर बैन लगा दिया है। तो कुवैत ने क्यों लिया ये फैसला, इस रिपोर्ट में देखिए।
देश और दुनिया में फैले कोरोना ने सभी के जीवन को बुरी तरह से प्रभावित किया है। कोरोना से पार पाने के लिए कोशिशों का दौर जारी है, लेकिन हालात सुधरते नजर नहीं आ रहे हैं। भारत में भी कोरोना प्रभावितों का आंकड़ा चिंता का सबब बना हुआ है। इसी बीच अब कुवैत ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिससे भारत पर बुरा असर पड़ना तय है। दरअसल काफी वक्त के बाद कुवैत ने अपने देश से ट्रैवल की पाबंदी को हटाया है, लेकिन कुछ देशों के लोगों के प्रवेश पर अब भी बैन जारी रखा है। इनमें भारत भी है, यानी भारतीय नागरिक कुवैत में प्रवेश नहीं कर पाएंगे। दरअसल कोरोना के कारण मार्च के बाद से ही कुवैत ने अंतर्राष्ट्रीय विमानों पर पाबंदी लगा दी थी। अब एक अगस्त से इस सेवा को शुरू करने का फैसला लिया गया है। हालांकि कुल सात देशों के नागरिकों को कुवैत में प्रवेश करने से रोक है। इन सात देशों में बांग्लादेश, फिलीपींस, भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान, ईरान और नेपाल शामिल हैं। आपको बता दें कि दक्षिण एशिया के इन्हीं देशों में कोरोना के मामले हैं और ज्यादातर मजदूर और कामगार कुवैत यहां से ही जाते हैं। वहीं कुवैत सरकार के फैसले से भारतीय नागरिकों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कुवैत सरकार ने भारतीय कामगारों के लिए एक कानून का ड्राफ्ट मसौदा तैयार किया है, जिसके तहत पंद्रह प्रतिशत भारतीय कामगारों का कोटा फिक्स हो जाएगा। जानकारी के अनुसार इसके अलावा बाकी के कामगारों को जबरन निकाला भी जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो भारत के करीब आठ लाख कामगार प्रभावित होंगे। नए कानून के तहत फिलहाल कुवैत में रह रहे दस लाख भारतीयों में से करीब साढ़े आठ लाख लोगों को वापस लौटना हो सकता है। कुवैत में काम करने वाले भारतीय लोगों के लिए कुवैत सरकार ने पंद्रह प्रतिशत कोटा तय कर दिया है, जबकि श्रीलंका, फिलीपींस, मिस्र के लिए दस दस फीसदी कोटा तय किया गया है। इसके अलावा कुवैत सरकार ने बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल और वियतनाम के लिए पाँच पाँच प्रतिशत कोटा तय किया है। कुवैत के इस फैसले पर आधिकारिक तौर पर भारतीय विदेश मंत्रालय का जवाब सामने नहीं आया है। DB live ki report.